ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है InfantMortalityrate. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा preventive medicine in obstetrics, paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का बहुत ही important topic, that is infant mortality rate. अब भाई InfantMortalityrate क्या होता है, उससे पहले आपको पता होना चाहिए इन्फेंट क्या होता है। इन्फेंट क्या होता है? इन्फेंट होता है एक साल से कम उम्र का बच्चा, जिसको कि इन्फेंट कहते हैं। याद कैसे रखेंगे इन्फेंट एक साल का? तो इन्फेंट का उठा लो I, I in Roman letters is one, तो वन ईयर्स से छोटा बच्चा इज इन्फेंट। ठीक, तो InfantMortalityrate क्या होता है? तो हमने एक फॉर्मूले के लिए हमेशा क्या कहा है कि भाई जो निकालना है उसको ऊपर रखो, तो InfantMortalityrate निकालना है, इसलिए इन्फेंट मॉर्टेलिटी ऊपर रखा। तो कितनी इन्फेंट डेथ हुई एक साल में, यानी कि एक साल से कम उम्र के बच्चे कितने मरे डिवाइडेड बाय कितने जिंदा बच्चे पैदा हुए इनटू थाउजेंड। ठीक, तो ये है आपका InfantMortalityrate कि भैया कितनी इन्फेंट डेथ हुई पर थाउजेंड लाइव बर्थ में। ठीक, अब ये किस चीज का इंडिकेटर होता है इन्फेंट मॉर्टेलिटी? मतलब अगर कहीं पे बहुत ज्यादा एक साल से कम उम्र के बच्चों की मौतें हो रही हैं, या किसी जगह पे एक साल से कम उम्र की बच्चों के मौतों का आंकड़ा बहुत ही कम है, उससे क्या पता चलता है? या तो बहुत ज्यादा है या तो बहुत कम है, उससे क्या पता चलता है? That is known as indicator, कि किस चीज का इंडिकेटर होता है किसी जगह पे imr. तो availability, utilization and effectiveness of health services. तो ये बेस्ट इंडिकेटर होता है इस चीज का कि अगर किसी जगह पे हेल्थ सर्विसेज बहुत ही अच्छे से अवेलेबल है, बहुत ही अच्छे से इसका इस्तेमाल हो रहा है और बहुत ही इफेक्टिव हेल्थ सर्विसेज अगर हमको मिल रही हैं, तो हमारा imr क्या होगा? imr कम हो जाएगा। इसके विपरीत अगर किसी जगह पे हेल्थ सर्विसेज बहुत अच्छे से अवेलेबल नहीं है, अवेलेबल है तो अच्छे से यूटिलाइज नहीं हो रही हैं और उतनी इफेक्टिव नहीं है, तो वहां पे imr जो होगा वो बहुत ज्यादा होगा। तो यही होता है बेस्ट इंडिकेटर कि भाई किसी जगह पे हेल्थ सर्विसेज कैसी है। उसी से रिलेटेड कुछ और शब्द हैं, जैसे कि उस कम्युनिटी की हेल्थ कैसी है, उसके लिए भी बेस्ट इंडिकेटर होता है। और अगर आप हेल्थ की जगह हेल्थ स्टेटस शब्द यूज कर लो तो हेल्थ स्टेटस के लिए ये मोस्ट यूनिवर्सली एक्सेप्टेड इंडिकेटर है कि भाई किसी जगह का हेल्थ स्टेटस अगर आपको बताना है तो वहां देख लो कि भाई imr की वैल्यू कितनी है, उससे उस जगह या उस कम्युनिटी के हेल्थ या हेल्थ स्टेटस का पता चल जाएगा।
अब एक बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना, इसको लाल से इसीलिए किया है कि ये ना सेकंड बेस्ट इंडिकेटर होता है सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का, नॉट फर्स्ट। फर्स्ट कौन सा होता है? अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट। तो अगर आपको क्वेश्चन आता है कि भैया सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट किसी जगह पे या किसी कंट्री में कैसा हुआ है, तो उसको मापने के लिए क्या IMR बेस्ट इंडिकेटर है? नहीं। क्यों? क्योंकि under five mortality rate best indicator है। याद कैसे रखेंगे? तो सोशियो इकोनॉमिक का एस, और देखो हमारा ये जो फाइव है ये भी एस के जैसा दिखता है, तो सोशियो इकोनॉमिक का best indicator under five mortality rate होता है, InfantMortalityrate नहीं होता है, इसको याद रखना। उसके बाद लेवल ऑफ लिविंग, फिर वही है कि भाई वहां पे लोग कैसे रहते हैं, उनका लेवल ऑफ लाइफस्टाइल या लेवल ऑफ लिविंग कैसा है, उस पर भी डिपेंड करता है कि वहां पे IMR बेहतर होगा कि खराब होगा, या IMR अच्छा है क्योंकि वहां पे लेवल ऑफ लिविंग बेटर है, और IMR खराब है यानी बहुत ज्यादा है क्योंकि लेवल ऑफ लिविंग खराब है, इससे भी पता चल सकता है। उसके अलावा जैसे हमने यहाँ पे देखा था इस पॉइंट को, वैसे ही आप देख सकते हो कि एमसीएच सर्विसेज कितनी इफेक्टिव है, ये भी हम पता लगा सकते हैं वहां के IMR में। क्यों? क्योंकि भैया अगर एमसीएच सर्विसेज अच्छी होंगी तो IMR जो होगा वो कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई अच्छी मैटरनल एमसीएच बोले तो मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ से रिलेटेड सर्विसेज आप अच्छी दोगे तो माँ की तबीयत भी अच्छी रहेगी, चाइल्ड की तबीयत भी अच्छी रहेगी, तो IMR कम हो जाएगा। ठीक। उसके अलावा स्टेट फेलियर के लिए कि भाई स्टेट किसी प्रदेश की स्टेट की पॉलिसीज सर्विसेज कैसी हैं, ये पता लगाने के लिए भी बेस्ट इंडिकेटर में आता है InfantMortalityrate. क्योंकि अगर किसी स्टेट की IMR जो है वो बहुत ज्यादा है तो आप कहोगे कि भैया इस स्टेट की पॉलिसीज और सर्विसेज उतनी बेहतर नहीं है और बेहतर हो सकती है। ठीक। तो इंडिकेटर के नाम पे आपको क्या याद रखना है भाई, अवेलेबिलिटी, यूटिलाइजेशन और इफेक्टिवनेस को, हेल्थ स्टेटस और हेल्थ का नाम भी याद रखना। सोशियो इकोनॉमिक में नहीं याद रखना क्योंकि सोशियो इकोनॉमिक का under five mortality rate best indicator होता है, ये सेकेंड बेस्ट होता है। ठीक। अब आता है भाई इंडिया का कितना है। इंडिया का InfantMortalityrate करीब 32 पर थाउजेंड लाइव बर्थ है, यानी कि अगर हजार जिंदा बच्चे, दैट इज लाइव बर्थ, अगर हजार जिंदा बच्चे पैदा होते हैं तो उसमें से एक साल तक पहुंचते पहुंचते करीब 32 बच्चे मर जाते हैं। सिंपल, समझ गए। अब सबसे ज्यादा कहाँ का है? सबसे ज्यादा है मध्य प्रदेश का और सबसे कम है नागालैंड का। और याद रखना कि इन्फेंट मोर्टेलिटी जो होती है करीब 18% टोटल डेथ इन इंडिया की, अगर टोटल मौतें जो हो रही हैं वो 100 हो रही हैं तो उनमें से 18 जो होते हैं वो एक साल से कम उम्र में मर जाते हैं। तो इंडिया में टोटल डेथ का परसेंटेज में से 18% तो सिर्फ इन्फेंट डेथ ही है, जो कि खराब है।
अब याद रखने वाली चीज भाई इंडिया का 32 है, ये कैसे याद रखेंगे? तो सिंपल है, थ्री टू वन, ठीक है, एक दो तीन या तीन दो एक, ऐसे याद कर लो, तीन दो एक, एक मतलब एक साल से कम उम्र के बच्चे, दैट इज इन्फेंट। तो Infant mortalityrate कितना है? 32, ऐसे याद रख सकते हो, तीन दो एक, ठीक। तो Infant mortalityrate यानी कि एक साल से कम उम्र के बच्चे, Infant mortalityrate 32 है इंडिया का, ठीक। अब आता है कि भाई मोर्टेलिटी पैटर्न कैसा है। मोर्टेलिटी पैटर्न की अगर बात की जाए तो इन्फेंट का मतलब क्या होता है? इन्फेंट का मतलब होता है कि भाई बर्थ से लेके एक साल तक का बच्चा, इसको हम कहते हैं इन्फेंट, ठीक है। तो ये जो पूरी इन्फेंट मोर्टेलिटी है ना, इसमें से करीब करीब 68% बच्चे जो होते हैं वो एक महीने के अंदर ही, 68% जो होते हैं वो एक महीने के अंदर ही मर जाते हैं, और उसमें से भी 75% जो होते हैं वो पहले वीक में ही 75% मौतें जो होती है ना, 75% मौतें वो पहले हफ्ते में ही हो जाती हैं, ठीक है। तो एक साल के बच्चों की मौतों में से करीब लगभग लगभग 70% तो एक महीने में ही मर जाते हैं, और उस 70% में से के अंदर के 75% एक हफ्ते में ही मर जाते हैं, याद रखना। और सबसे ज्यादा जो खतरनाक टाइम होता है ना कि बच्चे एट रिस्क होते हैं, वो पहले दो दिन होते हैं, फर्स्ट 24 से 48 आवर्स। इसलिए तुम देखोगे कि जितनी भी इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी होती हैं, हम एटलीस्ट 48 आवर्स तक तो उनको अस्पताल में ही भर्ती रखते हैं डिलीवरी होने के बाद, जिससे कि इन बच्चे पे भी नजर रखी जा सके। समझ गए? तो खतरनाक टाइम क्या है बच्चे का, एक साल से कम उम्र की बात करें तो पहले एक महीने में करीब 68% मौतें होती हैं, और उसमें से भी 75% मौतें तो पहले हफ्ते में ही हो जाती हैं, ठीक। अगर तुमको याद हो तो हमने पढ़ा था ये पहला महीना यानी कि क्या होता है, नियोनेटल मोर्टेलिटी, और ये पहला हफ्ता क्या होता है, अर्ली नियोनेटल मोर्टेलिटी। और अगर तुमको याद हो कि अर्ली नियोनेटल मोर्टेलिटी के मोस्ट कॉमन कॉजेज में क्या था, तो ये दो बहनें लो बर्थ वेट और प्री मैच्योरिटी। तो most common cause early neonatal mortality का लो बर्थ वेट और प्री मैच्योरिटी था। और उसमें भी आ, ऐसे ही नियोनेटल मोर्टेलिटी का भी क्या हो जाएगा, क्योंकि नियोनेटल मोर्टेलिटी में करीब 75% तो पहले हफ्ते में ही आ रहे हैं, इसलिए इसका भी लो बर्थ वेट और प्री मैच्योरिटी हो जाएगा। और इनफैक्ट इनफैक्ट हमने कहा कि एक साल से कम उम्र के बच्चे जो है वो उनमें से करीब 68% तो एक महीने में ही मर जाते हैं, और उसमें से भी 75% करीब एक हफ्ते में ही मर जाते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इनफैक्ट इन्फेंट मोर्टेलिटी के भी मोस्ट कॉमन कॉजेस में, इंडिया की बात कर रहा हूँ, लो बर्थ वेट और प्रीमैच्योरिटी आएगा। तो तुम देख लेना प्रीमैच्योरिटी और लो बर्थ वेट तुमको ये हर जगह मिलेगा, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि ज्यादातर बच्चों की मौतें पहले हफ्ते में ही होती हैं और पहले हफ्ते में लो बर्थ वेट और प्रीमेच्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ठीक है, सेक्स की बात करें तो एक महीने के बाद देखा गया है, ऐसा देखा गया है कि फीमेल डेथ या फीमेल इन्फेंट्स की मौतें ज्यादा होती हैं इंडिया में। ठीक, तो ये तो हमने थोड़ा सा मोर्टेलिटी पैटर्न समझ लिया। अब देखते हैं कॉजेज, इन्फेंट मोर्टेलिटी के कॉजेज। तो अगर तुम्हें याद हो कि हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि भाई नियोनेट क्या होता है, नियोनेट होता है बर्थ से लेके 28 दिन तक या, या फिर कहना चाहिए कि 4 हफ्ते तक। ठीक है, और पोस्ट नियोनेट क्या होता है, पोस्ट नियोनेट होता है 28 दिन या फिर कह सकते हैं एक महीने से लेके एक साल तक। और इनके हमने पिछले वीडियोस में आप देखोगे तो उसमें हमने इनके कॉजेस भी पढ़े थे। तो एक्चुअली ये दोनों मिला के क्या बन रहे हैं, नियोनेट और पोस्ट नियोनेट मिला के ही तो इन्फेंट बन रहे हैं, है ना। ये देखो, एक बर्थ से लेके एक महीना और उसके बाद एक महीने से लेके एक साल, तो इन दोनों को मिला दो तो ये पूरा इन्फेंट हो गया कि एक साल से कम उम्र का बच्चा। तो जो नियोनेटल मोर्टेलिटी के कॉजेज होंगे और पोस्ट नियोनेटल मोर्टेलिटी के कॉजेज होंगे, उन दोनों को मिला दो तो इन्फेंट मोर्टेलिटी के कॉजेज बन जाएंगे। सिंपल। तो हमने जो पहले भी पढ़ा था कि नियोनेटल मोर्टेलिटी के कॉजेज क्या होते हैं, भाई बच्चा बर्थ से लेके एक महीने के बीच में मर रहा है, यानी कि ज्यादातर कॉजेज इसमें वो आएंगे जो बच्चा माँ के पेट से लेके आया होगा। पहली चीज, माँ के पेट से ज्यादा वो वेट एट नहीं बढ़ पाया, उसका लो बर्थ वेट था, या बहुत जल्दी बाहर आ गया, प्री मैच्योर्ड बेबी है, या बर्थ होते समय कोई इंजरी लग गई थी, या फिर कोई सेप्सिस हो गया उसको, कोई इन्फेक्शन लेके आया है, या फिर कोई हीमोलिटिक डिजीज लेके आया है, या माँ के पेट से ही कोई कंजेनाइटल अनॉमली लेके आया है, तो बच्चा एक महीने के पहले ही मर जाएगा। अब पोस्ट नियोनेटल मोर्टेलिटी यानी एक महीने के बाद, बच्चा एक महीने के बाद किन किन वजहों से मरेगा भाई, एक महीना हो गया है तो उसके बाद क्या, या तो माँ ने अच्छे से दूध नहीं पिलाया, माल मालनरिश्ड हो गया बच्चा, या फिर बाहर से कोई इन्फेक्शन लग गया जैसे कि एआरआई या डायरियल डिजीज। इनफैक्ट इन सब चीजों के लिए आपने क्या शुरू किया, माल न्यूट्रिशन के लिए आपने एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग शुरू करवाई, एआरआई से बचाने के लिए आपने नई वैक्सीन के तहत पीसीवी वगैरह शुरू कराई, डायरियल डिजीज से बचाने के लिए आपने नई वैक्सीन के तहत रोटा वैक्सीन वगैरह शुरू कराया। तो याद है पोस्ट नियोनेटल मोर्टेलिटी में हमने क्या कहा था कि भैया एक महीने के बाद भी अगर बच्चा मर रहा है तो माता पिता तो पागल ही होंगे, यानी कि मैड ही होंगे। तो M for malnutrition, A for ARI and D for diarrhoea. उसके अलावा भी कुछ और कॉजेज हो सकते हैं, जैसे कि एक्सीडेंटली बच्चा गोद से गिर गया या गाड़ी से गिर गया तो उसकी मौत हो सकती है, या फिर कोई कंजेनाइटल नॉर्मली जो ज्यादा लंबे समय तक बच्चा जी गया, एक महीने के पहले मर जाते हैं ज्यादातर, लेकिन एक बच-, एक महीने से ज्यादा जी गया और तब मौत हो गई, तो वो भी कुछ कॉजेज होते हैं। लेकिन पोस्ट नियोनेटल मोर्टेलिटी में मैड तो याद रखना, मालन्यूट्रिशन, एआरआई और डायरियल डिजीज। और इनफैक्ट ये भी हम पोस्ट नियोनेटल मोर्टेलिटी में पढ़ चुके हैं, तो कुछ नया नहीं है। ओके, तो कॉजेज ऑफ इन्फेंट मोर्टेलिटी आपको आए तो नियोनेटल मोर्टेलिटी के कॉजेज लिख देना और पोस्ट नियोनेटल मोर्टेलिटी के कॉजेज लिख देना, सिंपल। ठीक, अब अगर मैं बात करूं इन सारे कॉजेज में मेन मेन कॉज क्या है, टॉप की बात करें, टॉप के कॉजेज कौन कौन से हैं जो इन्फेंट मोर्टेलिटी या एक साल से कम उम्र के बच्चों की मौतें कराते हैं, तो क्या कहा था मैंने, लो बर्थ वेट और प्रीमेच्योरिटी मोस्ट कॉमन कॉज है। क्यों? क्योंकि भैया देखो, ये हुई बर्थ, बर्थ से लेके एक साल तक, अब ल-, लगभग सत्तर प्रतिशत बच्चे तो एक महीने में ही मर जा रहे हैं, है ना, एक महीने में ही, और उसमें भी करीब एक हफ्ते में पचहत्तर प्रतिशत मर रहे हैं। और ये early neonatal mortality, that is जो एक हफ्ता था, उसकी मोस्ट कॉमन कॉज क्या था, लो बर्थ वेट और प्रीमेच्योरिटी ही था। इसीलिए लो बर्थ वेट और प्रीमेच्योरिटी मोस्ट कॉमन कॉज है इन्फेंट मोर्टेलिटी का, इनफैक्ट नियोनेटल मोर्टेलिटी का भी, in fact early neonatal mortality का भी। और अगर तुमको याद हो तो हमने पेरिनेटल मोर्टेलिटी पढ़ा था। पेरिनेटल मोर्टेलिटी क्या था, अट्ठाईस हफ्ते जब बच्चा पेट में है से लेके बर्थ के बीच में अगर मौत होती है, या बर्थ से लेके सात दिन के बीच में अगर मौत होती है तो, तो इसमें भी हमने पढ़ा था कि भाई तीन कॉजेस पढ़े थे। एक तो था एंटीनेटल कॉज कि जब पेट में ही ऐसा क्या चीजें होंगी जिससे बच्चा मर जाएगा। एक था इंट्रानेटल कॉज कि जब डिलीवरी हो रही है तब क्या वजह होंगी जब बच्चा मर जाएगा। एक था पोस्टनेटल कॉज कि भैया बर्थ से लेके सात दिन के अंदर। तो पोस्टनेटल कॉजेस में भी पेरिनेटल मोर्टेलिटी में हमने क्या पढ़ा था कि भैया लो बर्थ वेट और प्रीमेच्योरिटी ही मोस्ट कॉमन कॉज होता है। तो हर जगह पहले सात दिन के अंदर तो आपको लो बर्थ वेट और प्रीमेच्योरिटी आंख बंद करके लगा दो, ठीक है। उसके अलावा भी इंडिया में कई कॉजेज हैं, जैसे कि निमोनिया, डायरियल डिजीज, इनसे बचने के लिए आपने क्या शुरू किया, पीसीवी वैक्सीन शुरू करवाई, रोटा वैक्सीन शुरू करवाई है। उसके अलावा कोई कंजेनाइटल मालफॉर्मेशन, कॉर्ड इन्फेक्शन या कोई कॉर्ड सेप्सिस हो गया है, या फिर बर्थ इंजरीज। अब याद रखना कि ये जो बर्थ इंजरीज है ना, ये लीस्ट कॉमन हो गई है इंडिया में। इसको याद कैसे रखेंगे कि भाई देखो, डॉक्टर को या ऑप्स वाली बंदी को अगर लगता है कि माँ की जो बर्थ कैनाल है उसमें कुछ पंगे हैं और वेजाइनल डिलीवरी कराएंगे तो बर्थ इंजरी हो सकती है, तो ये लोग क्या करते हैं, वेजाइनल डिलीवरी कराते ही नहीं है और सीधा सिजेरियन करा देते हैं। अब सिजेरियन कराओगे तो बहुत कम चांसेस है कि बर्थ इंजरी होगी। तो ये एक वजह मुझे लगती है कि बर्थ इंजरी जो है लीस्ट कॉमन है। क्यों? क्योंकि भाई अगर आपको लग रहा है कि बर्थ इंजरीज हो सकती हैं बच्चे को तो आप सिजेरियन करा दो, तो बहुत कम चांसेस है बर्थ इंजरी कराने की। तो ऐसे याद कर सकते हो, ये वजह है, मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन ऐसे याद कर सकते हो कि birth injury least common cause होता है, क्योंकि अगर थोड़ा भी लगता है कि भाई चोट वोट लग जाएगी बच्चे को, कंजेनाइटल कुछ, आई मीन डिलीवरी के समय कुछ चोट लग सकती है, कुछ पंगे हो सकते हैं, तो सिजेरियन करा दो, सिंपल। तो ये एक वजह हो सकती है, ऐसे याद कर सकते हो कि birth injury is the least common cause. ठीक, फिर वही आ गया कि भाई साहब इंडिया में मोस्ट कॉमन कॉज क्या है और वर्ल्ड में मोस्ट कॉमन कॉज क्या है। इंडिया में मोस्ट कॉमन कॉज तो भाई लो बर्थ वेट और प्रीमेच्योरिटी, आंख बंद करके। वर्ल्ड में मोस्ट कॉमन कॉज क्या है? वर्ल्ड में मोस्ट कॉमन कॉज निमोनिया है। ये याद कैसे करेंगे? तो इंडिया वाला तो मेरे को और तुमको सबको याद है, वर्ल्ड वाला वैसे तो सवाल आज तक नहीं दिखा मेरे को एमसीक्यूज वगैरह, फिर भी निमोनिया वगैरह हम बोलते हैं ना, अरे बहुत ठंडा है, निमोनिया हो जाएगा, निमोनिया हो जाएगा, तो वर्ल्ड की ज्यादातर जगहों पे तुम देखो कई जगह ठंडी जो होती है वहां पे निमोनिया बहुत मिलेगा, तो ऐसे याद कर सकते हो। वरना वर्ल्ड वाले पे तो क्वेश्चन नहीं आया है, इंडिया वाले पे हमेशा आता है। और इंडिया वाले में हमने कर लिया कि भैया अर्ली नियोनेटल मोर्टेलिटी ही सबसे मुख्य वजह है, चाहे वो इन्फेंट मोर्टेलिटी हो चाहे वो नियोनेटल मोर्टेलिटी हो। ठीक, तो ये तो हो गया भाई इंडिया की। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका वाइवा में आता है कि भाई एट रिस्क इन्फेंट कौन से होते हैं, कि एक साल से कम उम्र का बच्चा में कौन-कौन सी चीजें हैं जब उसको बोलेंगे एट रिस्क है, ये खतरनाक बच्चा है, इसकी मौत हो सकती है, इस पे ज्यादा ध्यान देना है। तो पहला तो है भाई लो बर्थ वेट की, बच्चा पेट से ही कम वजन लेके आया है। लो बर्थ वेट किसको कहते हैं? 2.5 केजी से कम उम्र का अगर बच्चा होता है तो ये 3 पॉइंट एक साथ याद कर लो। लो बर्थ वेट का है या फिर आ, वेट गेन नहीं कर पा रहा है पिछले 3 महीनों से, 3 महीने लगातार हो गए हैं लेकिन वो वेट गेन कर ही नहीं पा रहा है, या फिर करीब जो एक्सपेक्टेड वेट है उसका 70% ही वेट बच्चे का है, तो कहेंगे कि भैया एट रिस्क इन्फेंट है। उसके अलावा आ, अगर ये सारी चीजें होंगी कि भैया वेट गेन नहीं कर पा रहा है, वेट बिलो 70%, पीएम, पीएम और डायरिया, अगर बच्चे प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन है या कोई डायरियल डिजीज है तब भी कहेंगे कि भैया एट रिस्क इन्फेंट है, इस पे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा।
उसके बाद बर्थ ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई चौथा या पांचवें नंबर का बच्चा है तो उसको पहली बात तो उसको ही खाने को नहीं मिलेगा, पहले चार को ढंग से पेट भर के खाना खाने मिल जाए तब उसको मिलेगा। माँ भी कमजोर हो चुकी होगी इतने सारे पैदा करके, तो वो भी कमजोर है, बच्चा भी कमजोर रहेगा, तो बच्चा एट रिस्क में जा सकता है। या फिर ट्विन प्रेगनेंसी है, एक साथ ट्विन पैदा हो गए, दो दो पैदा हो गए या ट्रिपलेट पैदा हो गए, तीन तीन पैदा हो गए, तो माँ उतने अच्छे से ख्याल नहीं रख पाएगी बच्चे का, तो कोई एक तो एट रिस्क में चला जाएगा। उसके अलावा अगर बहुत जल्दी आप वीनिंग शुरू करा देते हो, यानी कि माँ के दूध के अलावा और कुछ देने लगते हो, तो आर्टिफिशियल फीडिंग वगैरह कराने लगते हो, तब बच्चा एट रिस्क चला जाएगा। वर्किंग मदर अगर है तो बच्चे पे उतने अच्छे से ध्यान नहीं दे पाती हैं जितने अच्छे से अगर छुट्टी पे रहती हैं तब ध्यान दे पाती हैं, तो वर्किंग मदर के बच्चे भी एट रिस्क इन्फेंट, और इनफैक्ट सिंगल मदर अगर सिंगल पेरेंट है तब भी उनके बच्चे जो है वो एट रिस्क पे रहते हैं। ठीक है, मैं नहीं कह रहा हमेशा रहते हैं, लेकिन थ्योरेटिकली है कि हाँ भाई वो एट रिस्क रहते हैं। अब इसको याद कैसे करेंगे, तो भाई ये देखो, ये लगभग चारों ही वेट वाले हैं। एक तो लो बर्थ वेट है, दूसरा वेट गेन नहीं कर पा रहा है, तीसरा वेट है भी तो सत्तर प्रतिशत से कम है, चौथे में ये सारी चीजें हो गई तो सब कुछ पीईएम हो गया, प्रोटीन एनर्जी माल नरिश्ड हो गया वो, और डायरिया वाला है। उसके अलावा ये दो साथ में कर लो कि भैया या तो बहुत सारे बच्चे हैं या एक साथ बहुत सारे बच्चे पैदा कर दिए, तो या तो पांचवें छठवें नंबर का बच्चा है या तो एक साथ दो या तीन बच्चे पैदा हो गए तब भी एट रिस्क है। उसके बाद वर्किंग मदर से रिलेटेड कर लो कि भैया अगर आ, सीधी सी बात है कि सिंगल पेरेंट है, अगर सिंगल मदर है तो उसको काम करना पड़ेगा, अब काम करना है तो ब्रेस्ट फीडिंग वगैरह नहीं करा पाएंगे तो आर्टिफिशियल फीडिंग पे जाना पड़ेगा। तो इन तीनों को ऐसे आप याद कर सकते हो, single parent, working mother, artificial feeding. ठीक, तो ऐसे एटलीस्ट आप एट रिस्क इन्फेंट को याद कर सकते हो, low birth weight, weight gain कम और वेट बिलो सेवेंटी परसेंट तो पीएम और डायरिया, फिर बर्थ ऑर्डर पांच से ज्यादा और ट्विन, उसके बाद single parent, working mother, artificial feeding. ठीक, तो ऐसे एट रिस्क इन्फेंट याद कर लेना क्योंकि वाइवा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई साहब। ठीक, फिर आता है कौन कौन से फैक्टर्स है जो इन्फेंट मोर्टेलिटी को इफेक्ट करते हैं, कौन कौन से फैक्टर्स इफेक्ट करेंगे इन्फेंट मोर्टेलिटी को। तो पहला होता है माँ की उम्र। माँ की उम्र अगर बहुत कम है तब भी बच्चे की जान को खतरा है, माँ की उम्र अगर बहुत ज्यादा है तब भी बच्चे की जान को खतरा है। बहुत कम है that is उन्नीस साल से अगर कम है तब बच्चे की मौत के चांसेस बढ़ जाते हैं। माँ की उम्र अगर पैंतीस से ज्यादा है तब भी बच्चे की मौत के चांसेस बढ़ जाते हैं।
मैटरनल एजुकेशन, माँ अगर पढ़ी लिखी हो तो बहुत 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 इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि भाई इन्फेंट मोर्टेलिटी या चाइल्ड मोर्टेलिटी को कम करने के लिए। इसका बहुत अच्छा एग्जांपल केरला में देखा गया, जहाँ पे फीमेल लिटरेसी जो थी वो काफी हाई थी और इसीलिए इन्फेंट मोर्टेलिटी काफी कम थी। उसके बाद बर्थ ऑर्डर, जैसा कि हमने कहा कि भाई हाईएस्ट मोर्टेलिटी कब देखी जाती है, जो पहला बच्चा होता है ना उसमें सबसे ज्यादा हाईएस्ट मोर्टेलिटी देखी जाती है। क्यों? क्योंकि पहली चीज तो कि जो पेरेंट होते हैं उनको पता नहीं होता है कैसे, ज्यादातर ओकेजन्स पे पता नहीं होता है कि बच्चे को कैसे संभालना है, कैसे पूरा ख्याल रखना है, तो थोड़ी सी कमी रह जाती है। इसीलिए ज्यादातर देखा गया है कि सबसे ज्यादा एक साल से कम उम्र के बच्चे, पहला जो बच्चा होता है तब मौतें होती हैं। लोएस्ट मोर्टेलिटी कब? लोएस्ट मोर्टेलिटी सेकंड बॉर्न में देखी गई है, क्योंकि बच्चे जितनी गलतियां करनी थी माँ बाप को पहले बच्चे में कर चुके, तो दूसरे की अपब्रिंगिंग बेटर तरीके से करते हैं, इसीलिए लोएस्ट मोर्टेलिटी देखी गई है दूसरे नंबर के बच्चे में। दो काफी हैं, उससे ज्यादा मत करना वरना पंगे हो जाएंगे। तो तीसरा और उसके बाद वाले बच्चों में फिर से मोर्टेलिटी रेट इंक्रीज हो, होने लगता है, ऐसा देखा गया है। तो हाईएस्ट मोर्टेलिटी पूछी जाएगी बर्थ ऑर्डर में तो बोलोगे फर्स्ट बॉर्न, और लोएस्ट मोर्टेलिटी पूछी जाएगी तो बोलोगे सेकंड बॉर्न। ठीक, अब बर्थ स्पेसिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि भाई जो इन्फेंट मोर्टेलिटी है हाईएस्ट कब होती है, अगर दो बच्चों के बीच में आपने सिर्फ एक साल का गैप रखा है तब सबसे ज्यादा मौतें देखी जाती हैं। क्यों? क्योंकि भैया इसके और इसके बीच में अगर एक साल का गैप है तो ये बहुत बड़ा हुआ नहीं है और दूसरा बच्चा आ गया, दो दो बच्चे कहाँ से संभालेंगे, पंगे हो जाते हैं। इसीलिए दो बच्चों के बीच में दो या तीन साल का गैप होना चाहिए, जिससे कि इन्फेंट मोर्टेलिटी के चांसेस बहुत ही ज्यादा कम हो जाते हैं। तो दो बच्चों के बीच में कितना गैप रखना चाहिए? दो से तीन साल तो रखना ही चाहिए, क्योंकि हाईएस्ट मोर्टेलिटी देखी गई है अगर आप सिर्फ एक साल का गैप रखते हो दो बच्चों के बीच में। मल्टीपल बर्थ हमने देख ही लिया कि भाई ट्विन प्रेगनेंसी वगैरह में बहुत हाई रिस्क पे रहता है। उसके बाद फैमिली साइज या हाई फर्टिलिटी की बात करें तो जितना बड़ा फैमिली साइज होगा या जितनी हाई फर्टिलिटी होगी, यानी कि जितने लंबे नंबर के बच्चा होगा, पांचवा छठवां, या फिर फैमिली साइज बहुत बड़ा है, बहुत बड़ी फैमिली है, तो बट ऑब्वियसली माँ को भी कम खाने मिलेगा, बच्चे को भी कम खाने मिलेगा, तो इन्फेंट मोर्टेलिटी के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। थियोरेटिकल है, जरूरी नहीं कि ऐसा ही होगा, पर हो सकता है। ब्रेस्ट फीडिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है इन्फेंट मोर्टेलिटी में। क्यों भाई? कि अगर अर्ली वीनिंग शुरू करा दी, वीनिंग यानी क्या कि जो छह महीने पे ब्रेस्ट फीडिंग के अलावा भी जब हम कुछ खाने के लिए देने लगते हैं बच्चे को, उसको कहते हैं वीनिंग। तो छह महीने से पहले ही अगर आपने वीनिंग शुरू करा दी तो पंगे हो सकते हैं, क्योंकि एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग बोली जाती है कि भैया छह महीने तक तो बच्चे को माँ के दूध के अलावा कुछ नहीं देना, मगर आपने बहुत जल्दी ही वीनिंग छह महीने के पहले ही बच्चे को माँ के दूध के अलावा चीजें देनी शुरू कर दी तो पंगा हो सकता है। या इनफैक्ट आपने बॉटल से दूध पिलाना शुरू कर दिया बहुत जल्दी ही, तब भी बच्चे को इन्फेक्शन वगैरह होने के चांसेस होते हैं और उसकी मौत हो सकती है। इलेजिटिमेसी भी एक ऑप्शन देखा गया है कि भैया हमको चाहिए नहीं था लेकिन फिर भी बच्चा हो गया, तो ना हम उसका अच्छे से ख्याल रखेंगे, ना मेडिकल केयर अच्छे अच्छे से देंगे, ना टीके रख, टीके लगवाने का ध्यान रहता है कि इम्यूनाइजेशन कराना है, ना ही उसके न्यूट्रिशन पे ध्यान देते हैं, उस वजह से बच्चे की मौत हो सकती है। सेक्स ऑफ अ चाइल्ड भी एक कॉज देखा गया है इंडिया में कि फीमेल इन्फेंट मोर्टेलिटी ज्यादा हाई है एज कंपेयर टू मेल, क्योंकि कई बार पेरेंट्स उतने अच्छे से ध्यान नहीं देते हैं बच्चे पे जितने अच्छे से मेल चाइल्ड पे ध्यान देते हैं। घर का चिराग एंड फलाना ढिकाना फालतू की बातें, तो आ, ये भी देखा गया है। उसके अलावा सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस ऐसा देखा गया है कि लोअर सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में इन्फेंट मोर्टेलिटी ज्यादा होती है। देखो प्यार तो बहुत करते हैं, चाहे लो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस वाले हो वो भी बहुत प्यार करते हैं, वो भी बहुत प्यार से रखते हैं, लेकिन कुछ सुविधाओं की कमी होती है उनके पास, पैसों की कमी होती है, बट कभी बीमार पड़ जाए तो उतना ख्याल नहीं रख पाते, उस वजह से इन्फेंट मोर्टेलिटी हाई होती है। ऐसा नहीं कि उन लोग ख्याल रखना नहीं चाहते, उन लोग भी बहुत ख्याल रखते हैं, बल्कि मुझे तो लगता है ज्यादा ही रखते हैं, पर फिर भी कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं, कुछ ऐसे सिचुएशंस होती हैं जब ध्यान नहीं दे पाते तो मौतें ज्यादा हो सकती हैं। लो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में ज्यादा हाई देखने मिला है। हैबिट्स एंड कस्टम्स, ये इंपॉर्टेंट है psm में कि भैया कुछ हैबिट्स और कस्टम्स हैं जिसकी वजह से बच्चों की मौत है। जैसे कि कई आप गाँव में जाओगे ना तो कोलेस्ट्रम, माँ का जो पहला पीला दूध होता है उसको बोलते हैं नहीं नहीं नहीं, अरे ये माँ का पहला पीला दूध इसको बहा दो, ये खराब है, गाढ़ा दूध नहीं पिलाना। भैया सबसे ज्यादा इम्यूनोग्लोबुलिन्स वगैरह सब कुछ उसमें भरा पड़ा रहता है, उसको तो देना ही देना है। कोलेस्ट्रम माँ का पहला पीला दूध तो पिलाना ही है बच्चे को, बहुत अच्छा होता है। उसके अलावा कई बार जो अम्बिलिकल स्टंप होता है उस पर काउडंग वगैरह लगा देते हैं कि अरे ये अच्छे से बचाएगा, कोई इन्फेक्शन नहीं दादा, वो काउडंग से ही इन्फेक्शन हो सकता है। तो ये कुछ हैबिट्स और कस्टम्स हैं जिनकी वजह से भी बच्चे को इन्फेक्शन हो सकता है, माल न्यूट्रिशन की तरफ जा सकता है और मृत्यु हो सकती है। ठीक, तो ये हो गए आपके कुछ फैक्टर्स जो इन्फेंट मोर्टेलिटी को इफेक्ट करते हैं।
अब आता है आपका कि भैया कैसे प्रिवेंट करोगे इन सारी चीजों को। तो मैं हमेशा बोलता हूँ जो कॉजेज होते हैं या फैक्टर्स होते हैं उन्हीं चीजों को ठीक कर दो तो वो प्रिवेंटिव मेजर्स हो जाएंगे। तो भैया माँ की तबीयत को अच्छा रखो, यानी कि माँ को वेल नरिश्ड रखो, सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन माँ को प्रोवाइड करते रहो, तो माँ भी ठीक, बच्चा भी ठीक, बच्चा लो बर्थ वेट वगैरह कुछ भी नहीं होगा। उसके अलावा इन्फेक्शन से बचाने के लिए, याद है वहां सेप्सिस वगैरह पड़ा था, उससे मौतें होती हैं, तो हमने क्या किया, हमने वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज के लिए इम्यूनाइजेशन शुरू किया। उसके अलावा ब्रेस्ट फीडिंग, तो ब्रेस्ट फीडिंग के लिए एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कराओ जिससे कि इन्फेक्शन और पीएम दोनों से बचा रहेगा बच्चा। समय समय पे ग्रोथ मॉनिटरिंग करते रहो बच्चों की, और ग्रोथ मॉनिटरिंग के लिए हम पहले वीडियोस में भी पढ़ चुके हैं, ग्रोथ चार्ट आंगनबाड़ी में प्रोवाइड किए जाते हैं जिससे कि हम बच्चे की हेल्थ का ध्यान रखते हैं कि भाई साहब वो हमेशा ये ग्रीन वाली जोन में ही रहे, तो ग्रीन वाली जोन में ही रहेगा तो बच्चा हेल्थी रहेगा, पीएम की तरफ नहीं जाएगा। ये हमारा ग्रोथ चार्ट होता है, लड़कियों के लिए पीला, लड़कों के लिए नीला वाला। फैमिली प्लानिंग, जैसा कि हमने पढ़ा कि भैया बर्थ स्पेसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, फैमिली लिमिटेशन, उसके लिए कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स बताओ माँ को और पिता को। क्यों? क्योंकि अगर दो से तीन साल का गैप रखोगे दो बच्चों के बीच में तो ही अच्छा रहेगा। एजुकेशन में हमने पहले कहा कि फीमेल लिटरेसी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो अगर माँ पढ़ी लिखी होगी तो वो बोलेगी कि भैया इतने सारे बच्चे हमको नहीं पैदा करने हैं, थोड़ा स्पेस रखना है, जिससे कि मैटरनल और इन्फेंट मोर्टेलिटी बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। समझ गए? तो ये सारी प्रिवेंटिव मेजर्स हैं आपको इन्फेंट मोर्टेलिटी से बचाने के लिए। तो इतनी चीजें तो आपको एटलीस्ट इन्फेंट मोर्टेलिटी में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो थ्योरी एग्जाम में भाई साहब लॉन्ग क्वेश्चन आता है इन्फेंट मोर्टेलिटी में। थ्योरी एग्जाम में इनफैक्ट आपको इस पे शॉर्ट नोट भी आ सकता है, और थ्योरी एग्जाम में आपको वेरी शॉर्ट नोट पे आपको एट रिस्क इन्फेंट पे भी क्वेश्चन आ सकता है। ठीक, अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में आपसे सीधा पूछ लिया जाता है कि भैया उसका फॉर्मूला बता दो, तो आप बता दोगे। उसके अलावा आपसे वाइवा में ये पूछ लिया जाता है कि भाई बेस्ट इंडिकेटर इन्फेंट मोर्टेलिटी किसका होता है, तो अवेलेबिलिटी, यूटिलाइजेशन, इफेक्टिवनेस ये बोल देना, और हेल्थ या हेल्थ स्टेटस बोल देना कम्युनिटी का। इंडिया का कितना है ये पूछा जाता है, और मैक्सिमम कहाँ का है ये वाइवा में पूछा जाता है। ठीक, उसके बाद कॉजेज ऑफ इन्फेंट मोर्टेलिटी बहुत पूछा जाता है वाइवा में, तो मैंने वही कहा नियोनेटल का बता दो, पोस्ट नियोनेटल का बता दो, पूरा इन्फेंट का हो जाएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वाइवा का कि भैया इंडिया में मोस्ट कॉमन कॉज क्या है, तो इन्फेंट मोर्टेलिटी। फिर ना एग्जामिनर होशियार होता है, वो बोलता है अच्छा बर्थ इंजरी भी तो होता होगा ना, तुम बोलोगे यार कॉजेज में पढ़ा तो था, बोलोगे हाँ हाँ सर काफी कॉमन होता है। भाई साहब वो जाल बिछाया एग्जामिनर ने हो तो फंस गए भैया, वो लीस्ट कॉमन होता है, मोस्ट कॉमन नहीं होता है, ठीक। और ये तो पूछे जाएगा इंडिया में कि भैया इंडिया में मोस्ट कॉमन कॉज क्या होता है, तो लो बर्थ वेट और प्रीमेच्योरिटी। वाइवा का भयानक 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, atriskinfants क्या होते हैं ये बताते आना चाहिए, ठीक। तो वाइवा में एटलीस्ट इतनी चीजें तो आपको आनी चाहिए। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, जो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और वीडियो में, वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एमसीक्यू हमको बेस्ट इंडिकेटर पे तो मिला ही था कि भैया अवेलेबिलिटी, यूटिलाइजेशन, इफेक्टिवनेस, हेल्थ और हेल्थ स्टेटस, इस पे एमसीक्यू आ चुका है। और एक एमसीक्यू हमको इस पे आया है कि सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बेस्ट इंडिकेटर कौन सा होता है, तो अंडर फाइव, और सेकंड बेस्ट कौन सा होता है, तो इन्फेंट मोर्टेलिटी, ठीक। हमको एमसीक्यू ये भी आया है कि इंडिया का मैक्सिमम कहाँ पे है, तो एमपी में, और मिनिमम कहाँ पे है, तो नागालैंड में, और टोटल डेथ में से कितने परसेंट अकाउंट करती है इन्फेंट डेथ, तो अठारह प्रतिशत। ये इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। एमसीक्यू इस पे कईयों बार आया है कि most common cause of infant mortality in India, that is low birth weight and prematurity, और लीस्ट कॉमन कॉज क्या होता है, that is birth injury. At risk infant viva के लिए भी इंपॉर्टेंट, थ्योरी के लिए भी इंपॉर्टेंट और एमसीक्यू के लिए भी इंपॉर्टेंट। तो आपको एमसीक्यू आया हुआ है एट रिस्क इन्फेंट पे, तो लो बर्थ वेट भी ऑप्शन आ चुका है, birth weight less than, uh, weight below seventeen percent भी ऑप्शन आ चुका है, पीईएम और डायरिया भी आ चुका है, बर्थ ऑर्डर पांच से ज्यादा, उसके अलावा आर्टिफिशियल फीडिंग और वर्किंग मदर, ये सभी एमसीक्यूज में आ चुके हैं ऑप्शन के तौर पे, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको एटलीस्ट इन्फेंट मोर्टेलिटी में पता ही होनी चाहिए। Thank you.